जब से simple electric one scooter launch हुए ना, तब से लोग olaelectric स्कूटर की बात बहुत कम करने लगे। और जिन features के साथ सिंपल एनर्जी वन लॉन्च हुई है ना, मैं आपकी जगह होता तो मैं भी वही स्कूटर को प्रीफर करता।
लेकिन सीन क्या है देखो, आपको यूट्यूब पे मतलब कि ये फीचर है वो फीचर है, न्यूज़ आर्टिकल्स दिखते होगे, ये रेंज है वो रेंज है, ये सब तो ठीक है दोस्तों, ये सब अच्छी बात ही है। लेकिन इन सबसे जो मेन खास बात क्या होती है पता है क्या, कि कंपनी की ना जो ग्राउंड लेवल पर प्रेजेंस क्या है।
ग्राउंड लेवल प्रेजेंस, मैं ऐसे भारी भरकम इंग्लिश वर्ड से पहले ना आपको मैं सिंपल बता देता हूँ। देखो अभी समझो मैंने स्प्लेंडर आज खरीदी, कल उसका कुछ भी सीन हो गया ना, मैं रास्ते में कोई भी मैकेनिक के पास जाऊँ, उसके पास उसका हर एक पार्ट अवेलेबल रहेगा, मुझे कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। खाली शायद कुछ आधा घंटा लगेगा, कुछ भी खराब होगा, वैसे तो गाड़ी खराब होती ही नहीं वाली, अगर कुछ हो भी गया तो फिर कोई टेंशन लेने का सर का बात ही नहीं। अब इसी जगह आप समझो कि रास्ते पे कोई भी आपकी इलेक्ट्रिक स्कूटर या कोई भी व्हीकल है वो बंद हो गई तो कंपनी आपको कितना जल्दी से जल्दी आपकी जो प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व करके देगी ना, तो वही बेटर कंपनी हो गई ना, बाकी सब features और ये सब छोड़ दे तो।
और इसी डिपार्टमेंट में जो ओला बना रही है ना अपने ग्राउंड नेटवर्क स्टेशन है, जैसे कि वो चार्जिंग स्टेशन हो गए और थोड़े सर्विसिंग के भी स्टेशन खुल जाएंगे, तो आपको सपोर्ट किसकी मिलेगी? मुझे लगता है कि ओला की आपको सपोर्ट मिलनी चाहिए, क्योंकि कंपनी भी रेप्यूटेड है और बड़े बड़े वो लोग इन्वेस्टमेंट्स भी कर रहे हैं।
और इन्हीं सब कारणों के वजह से ना आप नियर फ्यूचर में अगर आप olaelectric S1 और S1 Pro लेने के बीच में आप कंफ्यूजन रखते हो तो आपको दोनों में से कौन सी गाड़ी बेटर होगी मैं आपको आज बताने वाला हूँ विद प्राइजेस इंक्लूडेड, मतलब कि फेम टू के प्राइजेस होते हैं ना वो इंक्लूड करके मैं बोलने वाला हूँ। चलिए दोस्तों, सबसे पहले ना प्राइस को ही लेके अपन Comparison स्टार्ट करते हैं। आप अपने आगे चार्ट्स में आप प्राइजेस देख सकते हो कि बाकी स्टेट्स के है, दिल्ली हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया। आप देख सकते हो सबसे सस्ता ओला का S1 जो है वो गुजरात में मिल रहा है एटी थाउजेंड रुपीज में, और बाकी उसका जो ऊपर वाला वेरिएंट है S1 Pro उसकी कीमत है एक लाख दस हजार रुपए। बाकी सब स्टेट्स में थोड़ा ऊपर गई है प्राइस।
और ये सब जो प्राइजेस है ना ये एक शोरूम के प्राइस है, मतलब कि थोड़ी सी प्राइस और ऊपर जा सकती है। तो अभी आप बोलोगे कि ये तो पेट्रोल की गाड़ी नहीं है, ये तो इलेक्ट्रिक गाड़ी है, इसमें ना ही लगता है रोड टैक्स, ना ही लगता है रजिस्ट्रेशन कॉस्ट वगैरह कुछ होता है। तो मैं बोलता हूँ दोस्तों देखो, पता है मेरे को सब नहीं होता है, बट क्या सीन आजकल कर रहे कर रहे पता है क्या कंपनी वाले कि ना ये बोलेंगे कि ना आप थोड़ा एक्सेसरीज लगवा लो कि आपको गाड़ी जल्दी मिल जाएगी, नहीं तो आप एक काम करो गाड़ी के छह महीने की वेटिंग है, आप उसके बाद में गाड़ी ले लो विदाउट एक्सेसरीज। तो लोग यूजुअली क्या करते हैं कि एक्सेसरीज एक्सेसरीज लगवा के ना वो लोग गाड़ी ले लेते हैं। तो मुझे लगता है कि ये एक टाइप का मतलब कि स्कैम ही है, बट क्या करें अभी, मतलब कि कोई कुछ बोल रहा नहीं है और आपको ये सब भी आगे पीछे देखना पड़ेगा ना प्राइस में, अगर फुल प्राइस देख रहे हो तो।
फिर सबसे बड़ा जो डिफरेंस आ जाता है ना वो है इसकी रेंज में। S1 में मिलता है 121 किलोमीटर की रेंज और S1 Pro में मिलती है 181 किलोमीटर की रेंज। और ये जो दोनों नंबर्स है ना वो ARAI के नंबर्स है, तो फिर इस पे कितना भरोसा करने का है ना मैं वो आप पे ही छोड़ देता हूँ। दोनों फिक्स्ड बैटरीज है, मतलब कि नॉन रिमूवेबल है। और जो लोग मतलब कि अपार्टमेंट्स में रहते हैं, मतलब कि जो ऊपर वाले माले पे रहते हैं, उनकी तो वाट तो लगने वाली है, बट जो ग्राउंड फ्लोर पे रहते हैं उनके लिए तो अच्छे है, वो लोग ले सकते हैं मजे। फिर हम अगर दोनों के अगर बैटरी पैक का साइज का Comparison करते हैं तो S1 में मिलती है two point nine eight kilowatt hour की बैटरी,
उसी तरफ हमें S1 Pro में मिलती है 3.97 किलोवाट आवर की बैटरी। इसी से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि जिसमें मतलब कि ज़्यादा किलोवाट आवर की बैटरी रहेगी उसकी रेंज ऑफकोर्स ज़्यादा होने वाली है।
S1 model की गाड़ी का कर्व वेट है 121 केजी, उसी तरफ S1 Pro model की गाड़ी का वेट है 125 केजी।
ओला कंपनी olaelectric स्कूटर के मोटर को बोलती है हाइपर ड्राइव मोटर,
जिसका टोटल पीक पावर आउटपुट है 8.5 किलोवाट और इसी वजह से S1 अपनी टॉप स्पीड क्लेम करता है 90 kilometre per hour.
S1 Pro claim करता है 115 किलोमीटर पर आवर।
तो इस बात से आपको पता चल जाना चाहिए कि आप अगर ज़्यादा हाईवे से ट्रैवल करते हो ना तो आपको S1 Pro मतलब थोड़ी बेटर पड़ेगी क्योंकि उसकी स्पीड ज़्यादा है। मतलब कि आप इससे भी काम चला सकते हो S1 से भी, बट उसकी थोड़ी मतलब बोलते हैं ना आप हाईवे पे जाओगे तो स्पीड थोड़ी कम लग सकती है आपको।
अगर हम स्पीड की बात कर ही रहे तो उससे बात कर लेते हैं कि 0 टू 40 जो S1 scooter है वो खाली तीन सेकंड में क्रॉस कर देगी और वही S1 Pro है ना zero to sixty kilometre per hour ना बस फाइव सेकंड्स में क्रॉस कर देगी। तो आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हो कि क्या तगड़ी परफॉर्मेंस आपको मिलने वाली है।
दोनों स्कूटर्स के टॉर्क के फिगर में कोई मतलब कि डिफरेंस नहीं है। दोनों स्कूटर्स में मिलता है 58 न्यूटन मीटर का टॉर्क। S1 में मिलता है दो राइडिंग मोड्स जो है कि नॉर्मल और स्पोर्ट्स, और इसी के Comparison में S1 Pro में और एक मोड मिल जाता है जिसे कहते हैं हाइपर। और इसी मोड में जो कंपनी क्लेम कर रही है ना 115 किलोमीटर पर आवर की स्पीड वो अचीवेबल होगी। इसमें भी आपको same one ten slash seventy R twelve tyres मिल रहे हैं एम आर एफ के। इसका मतलब क्या है कि 12 इंच के आपको टायर मिलने वाले एम आर एफ के। ये जो सेम है ना वो अभी जो हाल ही में लॉन्च हुई थी ना सिंपल एनर्जी वन, उसमें भी सेम टाइप के टायर के साइजेस आते हैं जो मैंने पढ़ा था। और इसमें आगे इंफोटेनमेंट के नाम पे एक सात इंच की डिस्प्ले है जिसमें वही features है, मतलब ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, बाकी जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में आते हैं ना सेम features है। उसके अलावा इसमें एक एक्स्ट्रा फीचर भी है जिससे आपको मालूम पड़ेगा आपने कितना अर्थ को बचाया है इलेक्ट्रिक गाड़ी चला के, मतलब कि कितने एमिशंस कम हुए हैं। इसमें सेम ना आपको रिवोल्ट के जैसा ना स्पीकर्स भी मिल जा रही है एक फेक साउंड क्रिएट करने के लिए। मतलब कि रिवोल्ट में क्या होता था पता है क्या, वो कुछ ज़्यादा ही फेक साउंड हो जाते थे, मतलब कैसा लगता था क्योंकि खिलौने वाली बाइक जा रही है और वो तो बाइक की आवाज़ प्रोड्यूस करती है, ये तो स्कूटर है, ये तो स्कूटर की आवाज़ कैसे निकाले अभी अभी आप ही जानो। आप
इन सब के अलावा S1 Pro में और थोड़े features भी मिलते हैं जो S1 में नहीं मिलते हैं।
S1 Pro में आपको मिलता है हिल होल्ड कंट्रोल, के साथ में आपको मिलता है क्रूज कंट्रोल और वॉइस कमांड जैसे features. ध्यान रखें कि ये सब features जो है वो नॉर्मल S1 में नहीं मिलते हैं।
और दोनों के हम अगर चार्जिंग टाइम की बात करें तो S1 charge होती है 4.48 आवर्स में, उसी तरफ जो अपनी ये S1 Pro है वो चार्ज होती है 6.30 आवर्स में। मतलब मोटा मोटा आप मतलब कि पाँच और साढ़े छः घंटे ही पकड़ सकते हो आप। और इन सब के अलावा ये दोनों स्कूटर्स के features के अलावा एक कंपनी एक और एक हाईलाइट फीचर दे रही है।
आप एक मतलब कि स्ट्रेट टू स्ट्रेट फीचर तो नहीं बोल सकते, बट आपको एक एडेड बेनिफिट तो होता ही है, कंपनी क्रिएट कर रही है हाइपर चार्जर्स के नेटवर्क जो हो गया अवेलेबल एक लाख प्लस लोकेशंस में अक्रॉस 400 सिटीज। तो देखो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है आपके लिए, क्योंकि देखो ये सब बनाने में ना बहुत खर्चा जाता है फ्रैंकली।
और ये सब आपको मतलब कि features मिलेंगे ना तो इससे क्या बेनिफिट होगा आपको? आपको खाली ना पंद्रह मिनट में ना सेवेंटी फाइव किलोमीटर जाने तक की रेंज मिलेगी। तो ये मतलब कि ना नेक्स्ट लेवल हो जाएगा, मतलब आराम से कोई भी मतलब कि जो पेट्रोल की स्कूटर्स है ना उनको भी टक्कर दे देगी। तो मुझे लगता है कि मेन जो features है ना मैंने वो सही से कवर कर लिया। आपको लगेगा कि मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा सा पकाया आपको सब बता के, लेकिन देखो दोस्तों आपको जो एंड कस्टमर है ना आप और मेरे जैसे, उनको ना मतलब कि ये सब features बहुत मतलब यूजफुल होते हैं यार, उनको ना ये बहुत डिफरेंस बना देगा ये सब जो features होते हैं ना, इसलिए मैंने आपको बताया।
वीडियो के अंत में मुझे इतना ही बोलना है कि आपको वीडियो में दी गई जानकारी थोड़ी सी भी यूजफुल लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को भी लाइक कर सकते हो। बाकी नेक्स्ट वीडियो होगी सिंपल एनर्जी वन वर्सेज ये ओला की इलेक्ट्रिक स्कूटर, उसमें ही कंपेयर करके देखते हैं दोनों कैसा होता है। तो तब तक के लिए आपका दिन शुभ जाए और बाय दोस्तों।